Hello and welcome to GK study IQ academy. Uttar Pradesh police jail warder fireman के Expected CUTOFF के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे कि जनरल ओबीसी एससी एसटी की क्या CUTOFF जाएगी, जनरल ओबीसी एससी एसटी की क्या CUTOFF जाएगी, नॉर्मलाइजेशन होगा कितना होगा, परीक्षा में उपस्थिति क्या रही है, कितने परसेंट कैंडिडेट्स उपस्थित रहे हैं परीक्षा में। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और अन्य लोगों को भी ये जानकारी मिल सके। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं अटेंडेंस की। टोटल प्रेजेंट कितने कैंडिडेट रहे हैं एग्जाम में, तो लगभग 45 से 50 परसेंट मैक्सिमम अटेंडेंस रही है इस एग्ज़ाम में, क्योंकि एग्ज़ाम बहुत दिन हो गए फॉर्म भरे हुए और सेंटर इतने दूर दूर भेज दिए गए थे बच्चों के, जिस वजह से बहुत ही कम कैंडिडेट पेपर देने आ पाए हैं। तो 40 से 40 भी हो सकती है, 40 भी अटेंडेंस हो सकती है, लेकिन 45 टू 50 मैक्सिमम अटेंडेंस रही होगी। इस वजह से CUTOFF पे भी थोड़ा बहुत असर पड़ेगा, बहुत ज़्यादा असर तो नहीं पड़ेगा, क्योंकि CUTOFF पे असर इसलिए नहीं पड़ेगा, जो बच्चे पढ़ने वाले हैं, जिन्होंने पेपर देना है, उन्होंने दिया है, उन्होंने छोड़ा नहीं है, वो बच्चों ने छोड़ा है जिन्होंने ठीक से प्रिपरेशन नहीं की, जिनकी तैयारी पूरी तरह से नहीं हुई थी। तो सबसे पहले हम एक नज़र डालते हैं कि 19 और 20 तारीख के पेपर में क्या अंतर रहा है, क्या लेवल रहा है पेपर का। तो अगर 19 तारीख के पेपर की बात करें तो जनरल हिंदी का जो पेपर रहा है, जनरल हिंदी के पेपर में लिटरेचर से भी कुछ क्वेश्चन आ गए थे। जनरल हिंदी में अगर पाँच से सात क्वेश्चन किसी ने छोड़ भी दिए हैं तो कोई ये बहुत दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि इतने क्वेश्चन तो छूट ही जाते जिस हिसाब का पेपर बना हुआ था इसके लेवल के हिसाब से। उसके बाद दूसरा सेक्शन था जनरल अवेयरनेस का। जनरल अवेयरनेस का पेपर नॉर्मल रहा है, कुछ क्वेश्चन एक दो आ गए थे जो थोड़े टफ थे, लेकिन बाकी सब नॉर्मल था। यूपीएसआई के लेवल की न्यूमेरिकल एबिलिटी के क्वेश्चन थे लगभग, उससे थोड़ा सा नीचे और जीडी से ऊपर। मेंटल एबिलिटी भी उसी तरह का था। मेंटल एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस भी ठीक ठाक आए हुए थे। आईक्यू टेस्ट के क्वेश्चन नॉर्मल थे और नॉर्मल से थोड़ा सा ऊपर रीजनिंग बनाई गई थी। और अगर हम बात करें 20 तारीख के पेपर की, तो 20 तारीख को जनरल हिंदी का जो लेवल था 19 वाले की तरह ही था, जैसे 19 तारीख को था उसी तरह का लेवल था। जनरल अवेयरनेस का जो लेवल था वो थोड़ा सा अप किया गया था इसमें। जनरल अवेयरनेस के ठीक ठाक क्वेश्चन आए हुए थे, थोड़े कठिन क्वेश्चन भी थे। न्यूमेरिकल एबिलिटी भी 19 से थोड़ा सा ज़्यादा टफ I थी। मेंटल एबिलिटी, मेंटल एप्टीट्यूड ये भी उसी तरह से था। आईक्यू टेस्ट नॉर्मल था। रीजनिंग 19 वाले के जैसा ही था। तो अगर हम ओवरऑल हिंदी, मैथ और जनरल अवेयरनेस की बात करें तो 20 तारीख का पेपर जो था वो 19 तारीख के पेपर से थोड़ा सा टफ था। अगर हम बात करें नॉर्मलाइजेशन की तो इस पेपर में नॉर्मलाइजेशन तो होगा ही होगा, पाँच से दस नंबर या पंद्रह नंबर भी हो सकता है। पेपर का लेवल जो है उसके हिसाब से 20 तारीख का जो पेपर है उनके लोग, उन लोगों का कुछ नंबर जरूर इंक्रीज होगा। अगर हम CUTOFF पे जाएँ, CUTOFF पे जाने से पहले हम ये देख लेते हैं जिस तरह के क्वेश्चन पेपर का लेवल था किस स्टूडेंट ने क्या अटेम्प्ट किया होगा। तो बिलो एवरेज जो स्टूडेंट है वो लगभग सत्तर क्वेश्चन, एवरेज स्टूडेंट ने पचासी से नब्बे क्वेश्चन किए हुए हैं। गुड अटेम्प्ट वो माना जाएगा जो हंड्रेड प्लस जिन्होंने किए हुए हैं। और निगेटिव मार्किंग ही वन बाई फोर थी, तो उसके हिसाब से ही हम CUTOFF पे डिस्कस करेंगे। अगर हम इस एग्जाम के CUTOFF की बात करें तो जनरल कैटेगरी का जो CUTOFF रहने वाला है लगभग एक सौ पैंसठ से एक सौ सत्तर रहने वाला है। ओबीसी एक सौ पचपन से एक सौ साठ रहेगा।
एससी का Expected CUTOFF 140 से 150 रहेगा, एसटी का 135 से 130 से 135 तक रहेगा और फीमेल कैंडिडेट का भी 140 से 150 रहेगा। तो ये CUTOFF जो है वो एक तरह की Expected CUTOFF है, जिस तरह का पेपर का लेवल रहा है अभी तक जो CUTOFF जाती है उसके हिसाब से ये CUTOFF रहने वाली है। बाकी का जो अपडेट होगा इससे संबंधित तो आपको हम देते रहेंगे। अभी answer key भी आने वाली है। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching GK Study IQ Academy.